नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका cricket predictions with 95% accuracy. और आज की फ्री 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 टिप मैं आपको दूंगा spot fixing versus match fixing. तो कैसे समझे मैच को, तो आज ये बताऊंगा कि स्पॉट फिक्सिंग है या मैच फिक्सिंग है। सबसे पहले आपको ये बता देता हूँ कि ये कहाँ कहाँ पर एप्लीकेबल है। तो ये T twenty matches, world cup, local series, leagues जैसे आईपीएल हो गया, कर्नाटका प्रीमियर लीग हो गया, बांग्लादेश प्रीमियर लीग हो गया, इंग्लैंड प्रीमियर लीग हो गया, सभी जगह। तो पहला पॉइंट है spot fixing versus match fixing. समझते हैं कि पहले पॉइंट में नो बॉल और तीन वाइड, मतलब कि स्पॉट फिक्सिंग कैसे पहचानेंगे कि अगर कंटिन्यूसली एक ओवर में बहुत सारा नो बॉल डाली जा रहा है, प्लेयर कंटिन्यूसली डाल रहा है, तो फिर आप समझ सकते हैं कि स्पॉट फिक्सिंग हुई है, मतलब उस ओवर के लिए उस प्लेयर को ख़रीदा गया है। या फिर कंटिन्यू वाइट ही वाइट डाल रहा है, वो चौके आ रहे हैं, वाइट के चौके आ रहे हैं, तो समझ सकते हो कि स्पॉट फिक्सिंग है। और मैच फिक्सिंग में होता है, पहले से बता देते हैं कि कौन से ओवर में आपको नो बॉल डालना है, कौन से ओवर में आपको वाइट बॉल डालना है, कितने डालना है, क्या डालना है। एक आध गलती से इधर उधर हो जाती है पर ज़्यादा नहीं होती। दूसरा, हर ओवर में फील्डिंग बदलना है। अगर बार बार ओवर में फील्डिंग बदल रहे हैं, मतलब कहीं ना कहीं इंडिकेशन आ रहा है कि इस ओवर में आपको इतने रन खाने हैं, इस ओवर में आपको ऐसी फील्डिंग करना है, इस ओवर में आपको प्लेयर्स इधर लगाने ताकि उधर बॉलर डालेगा तो रन पड़ेंगे। दूसरे पॉइंट में मैच फिक्सिंग में पावर प्ले में ही फील्डिंग चेंज करना पड़ती है उनको। जब मैच फिक्स होता है तो उनको पता रहता है कि पावर प्ले में फील्डर्स को कहाँ पे लगाना है। तीसरा पॉइंट है कि किसी भी ओवर में बहुत ही ख़राब फील्डिंग आप देखते होंगे, मैचेस को देखते होंगे तो आप सोचते हैं अभी तक तो अच्छा खेल रहे थे, ये अचानक से इनको क्या हो गया, अभी तक तो बहुत बढ़िया फील्डिंग कर रहे थे, एकदम से केज भी छोड़ रहे हैं, चौके भी छोड़ रहे हैं और लंबी भी पास करवा रहे हैं, रन मारे ही जा रहे हैं सामने वाले, पड़ नहीं रहे फिर भी चौके जा रहे हैं, फोकट के रन आ रहे हैं। तो ये सब स्पॉट फिक्सिंग में होता है। और मैच फिक्सिंग में आप देखोगे कि कुछ ही ओवर्स तक खराब फील्डिंग करते हैं, जैसे कि ओडीआई मैच है तो शुरू में हमको लगेगा कि यार ये क्या चल रहा है, कितनी ख़राब फील्डिंग कर रहे हैं, इस हिसाब से सामने वाली टीम पचास ओवर में तीन सौ साढ़े तीन सौ बना देगी। पर जब हम मैच देखना बीच में बंद कर देते हैं या चले जाते हैं तो पता चलता है कि उन्होंने तो बहुत ही कम रन पे ऑल आउट कर दिया। तो ये थे कुछ तीन पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट। आगे भी इस पे सीरीज़ बनाऊंगा मैं पूरी, पर अभी तक आपके लिए जानना ज़रूरी है। अगर आपको ये हमारी टिप सही लगी हो और अच्छी लगी हो तो कमेंट कीजिए और बताइए कि किस पे हम वीडियो आपको बना कर दें जिससे आपको फ़ायदा हो। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, क्योंकि ये है number one cricket prediction channel. Subscribe कीजिए। Bye bye.